Hello everyone, this is Prabha Singh, MMuse music star academy में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में आज हम पिछले साल जो 2019 में nvs के क्वेश्चन आए थे वो डिस्कस करेंगे और कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो मैंने इसमें करवाए हैं, नए डाले हैं जो आपके एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है। तीन चार क्वेश्चन ऐसे हैं। वैसे ये 2019 का nvs का पेपर है, उसमें से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बने थे उस टाइम पे आए थे वो इसमें डिस्कस करेंगे। पहला क्वेश्चन तो यही है कि इनमें से कौन सा राग जो है वो कल्याण थाट से नहीं है। कामोद नहीं है, देशकार नहीं है, छायानट नहीं है या गौड़ सारंग नहीं है। इनमें से कौन सा राग जो है वो कल्याण थाट से उत्पन्न नहीं हुआ है? कौन सा राग है इनमें से जो कल्याण थाट से उत्पन्न हुआ नहीं माना जाता? तो क्या आएगा इसका आंसर? छायानट, सॉरी, देशकार जो है, देशकार जो है वो कल्याण थाट से नहीं आता। ये किस थाट से आप लोग कमेंट में बताना। दूसरा क्वेश्चन हमारा पश्चिमी अंकन प्रणाली के अनुसार अंकन है, सॉरी, हिंदुस्तानी संगीत के जैसा ही है, यानी कि वेस्टर्न म्यूजिक में जो चीज़ हमारे हिंदुस्तानी संगीत से मिलती जुलती है, मतलब कि सेम चीज़ है, क्या है वो? गमक है क्या, मीठ है, मुर्की है, बहलावा है, क्या है? इनमें से कौन सा है जो दोनों में सेम चलती है, सेम तरीके से है? तो क्या आएगा ऑप्शन सी, मुर्की जो होती है पश्चिमी अंकन प्रणाली के जैसे ही है हिंदुस्तानी संगीत के। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारा है, छोटा ख्याल जो है वो किससे विकसित हुआ है? धार्मिक संगीत से विकसित हुआ है, बड़े ख्याल से विकसित हुआ है, कवाली से हुआ है या टप्पा से हुआ है? छोटा ख्याल जो है वो किससे उसका, उसका जो विकास हुआ है, डेवलप जो हुआ है, डेवलपमेंट जो हुआ है, किससे हुआ है? रिलीजियस म्यूजिक से हुआ है, बड़े ख्याल से हुआ है, कवाली से हुआ है या फिर टप्पा से हुआ है? देखो कुछ लोग इसमें बड़ा ख्याल कहेंगे कि पहले बड़ा ख्याल आया था तो छोटा ख्याल आया था, तो पहले अगर बड़ा ख्याल भी बना था या छोटा ख्याल भी बना था तो वो बड़े ख्याल को देख के छोटा ख्याल नहीं बना, वो कवाली जो होती थी उसको तरीके से गाते थे अलग अलग डिफरेंट टाइप से, तो कवाली से ही बना है, टप्पे से तो कोई लेना देना नहीं है। अष्टांग गायकी जो है वो किसकी विशेषता है? टप्पे की है, ध्रुपद की है, ठुमरी की है, ख्याल की है? देखो ध्रुपद के लिए तो क्वेश्चन ये बनता है कि बानी किससे संबंधित है। अगर यहाँ पे क्वेश्चन होता कि बानी जो है वो किससे संबंधित है तो हम ध्रुपद लिखते। अष्टांग गायकी, अब आप ध्रुपद तो इसमें से है ही नहीं है, ठुमरी, ख्याल या टप्पा किससे हो, संबंधित होगा? देखो टप्पे में तो अष्टांग गायकी ऐसा कुछ मिलता ही नहीं है, तो इसका आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर डी, ख्याल जो है वो अष्टांग गायकी से संबंधित है। ओके, अगला क्वेश्चन है, इनमें से त्रिपुट ताल का बताना है आपको कौन सा साइन होता है। टेन इलेवन होता है। देखो टेन इलेवन जो होता है वो ध्रुव ताल का होता है। ओके, उसके बाद जैसे धूम रुज त्री आए, ऐसे करके याद करो आप, इसको याद हो जाएगा, धूम रुज त्री आए।
धूम, धू से ध्रुव ताल आ गया, मैं से मठ ताल आ गया, रू से रूपक ताल आ गया, झ से झंपक ताल आ गया, ती से त्रिपुट ताल आ गया। झंपक ताल जो होती है उसका कैसे होता है, वन होता है बीच में ऐसे अणुद्रुत का साइन होता है और जीरो होता है, उसके नीचे ठीक नीचे हंड्रेड होता है। तो अगर हम देखें तो त्रिपुट ताल का साइन क्या आएगा, हंड्रेड आएगा। इसको आप ऐसे याद कर लो, धूम रुज त्रि आए, दस ग्यारह एक सौ एक, फिर दस, फिर वन स्माइली जीरो, फिर हंड्रेड, उसको हम ऐसे ही बोलते हैं वन स्माइली जीरो, ऐसे करके आप भी याद कर लो। अगला क्वेश्चन है, नुहा सुफर पिस बुक है जो उसके बताने हैं आपको लेखक कौन है। अलाउद्दीन खां तो बिल्कुल भी, हाँ वो मुस्लिम मुसलमान जरूर थे लेकिन उनकी बुक का कोई नाम आता नहीं है। विष्णु दिगंबर पलुस्कर तो बिल्कुल ही नहीं है इससे रिलेट करते। अमीर खुसरो और सैफुद्दीन खान, इन तीनों में से आपको बताना है कौन है नूहा सीफर पुस्तक के लेखक। ये क्वेश्चन मैंने करवाए हुए हैं वीडियो के अंदर। तो इसका आंसर जो होगा ऑप्शन सी होगा, अमीर खुसरो। अगर आपने अमीर खुसरो की और भी बुक्स जानना चाह रहे हो कौन कौन सी होती है, तो इसमें वीडियो दी हुई है अमीर खुसरो की पूरी बायोग्राफी है, उसमें से आप देख सकते हो। आलापती है किसका भाग है, निबद्ध गान का, निबद्ध गान का, यक्षगान का, या फिर इनमें से कोई नहीं। अलापती वाला तो क्वेश्चन एक ही बनता है, आलाप वाला। निबद्ध गान के अंदर तो बिल्कुल नहीं आएगा क्योंकि अलापती जो है ताल से बाहर होता है, आलाप जो होता है। अब अलापती तो सिंपल सा क्वेश्चन है, अनिबद्ध गान से है, ठीक है। अब ज़्यादातर क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है स्वस्थान का संबंध किससे है, ये क्वेश्चन आता है ज़्यादातर कि स्वस्थान जो है वो किससे संबंधित है, स्वस्थान किससे रिलेट करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है वर्णम का बताना है कर्नाटक संगीत के किसके समान है। ठुमरी को क्या बोलते हैं, जा, जावली। इसको आप वैसे याद कर लो, ठुमक ठुमक जावत, जैसे जावली होता है ना। तराने को तिल्लाना बोलते हैं, ध्रुपद को क्या बोलते हैं, पदम भी बोलते हैं, ठीक है। ध्रुपद को पदम भी बोला जाता है। ख्याल को क्या बोलते हैं, ख्याल को कई बार कृति भी देखने को मिलता है, ठीक है। कीर्तन आता है तो कीर्तन के साथ भी मैच हो हो जाता है, और कई बार ख्याल जो है कृति के साथ मैच करते हैं। तो इसमें जो आंसर आगा वर्णन का ख्याल होगा, ख्याल से रिलेट करेंगे। अगर यहाँ पदम होता तो हम ध्रुपद से करते। अगला क्वेश्चन हमारा, कर्नाटक ताल प्रणाली में लघु कितनी मात्रा का होता है। देखो कर्नाटक ताल प्रणाली में लघु जो है वो तो पता ही आप सबको फोर बीट का होता है, लेकिन जो लघु है इसका साइन जो है मात्रा के अकॉर्डिंग चेंज होता रहता है। तो आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सा चिन्ह है, इनमें से कौन सी ताल प्रणाली है जिसका जो साइन है वो मात्रा के अनुसार बदलता रहता है, तो वो लघु का ही होता है। क्योंकि अगर इसमें मैंने आपसे संकीर्ण का पूछा तो ये संकीर्ण में नाइन बीट होती हैं, तो संकीर्ण के अकॉर्डिंग लघु का क्या हो जाएगा चिन्ह, कितने मार्क्स की, कितने नंबर की हो जाएगी वो, नाइन की हो जाएगी। अगर यहाँ खंड का है तो पाँच का हो जाएगा लघु। ओके, तो कर्नाटक ताल प्रणाली में। ओके, अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन तबला और पखावज दोनों में प्रवीण थे? अहमद जान थिरकवा, कुदऊ सिंह, नाना पानसे, राम सहाय। राम सहाय जो हैं वो बनारस घराने के संस्थापक माने जाते हैं, उन्होंने इन्होंने इस घराने की नींव रखी थी।
अहमद जान थिरकवा के गुरु कौन आते? मुनीर खां। कुदऊ सिंह पखावज वादक भी हैं, कुदऊ सिंह तो पखावज वादक ही हैं, तबला वादक, तबला वादक हैं कुदऊ सिंह। अहमद जान थिरकवा तबले से आते हैं, राम सहाय तो फिर तबले से है ही है। इसमें से क्या होगा इसका आंसर जो होगा, कौन है इसमें से तबला और पखावज जो दोनों में ही मास्टर हैं? तो क्या आएगा इसका आंसर? इसका आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, नाना पानसे। ठीक है, नाना पानसे जो है वो तबला और पखावज दोनों में ही प्रवीण थे। अगला क्वेश्चन हमारा, मारवा थाट बताना है आपको कर्नाटक संगीत के किसके समान है? हरि काम्बोजी, खरहर पिया, गमन पिया, शुभपंतु वराली। ये तो बहुत ईजी है, इसको तो आप ट्रिक से भी कर सकते हो। हरि काम्भोजी, जय का साउंड आ रहा है, और हमारे जो त्रि संगीत में खमाज, उसमें भी जय का साउंड आता है। गमन प्रिया, खरहर पिया, शुभ पंतु वराली तोड़ी को बोला जाता है, तो ये तो है ही नहीं है ना, शुभ पंतु वराली इसका नहीं है, तो इसका आंसर क्या आएगा? सी, गमन पिया। खरहर पिया किसका नाम है? काफ़ी का। अगला क्वेश्चन है हमारा, उत्तर भारत के क्लासिक संगीत में शुद्ध मध्यम से कितने राग मिलते हैं? यानी कि उत्तर भारत के क्लासिकल अगर म्यूजिक में हम देखें तो शुद्ध मध्यम से हमें कितने राग देखने को मिलते हैं ज़्यादातर? फोर्टीन, एटीन, फिफ्टीन या सिक्सटीन? वैसे तो बहुत सारे राग हैं, हर किसी राग, ज़्यादातर रागों में मध्यम मिल जाएगा, लेकिन ये क्वेश्चन किस तरीके से पूछा है उन्होंने, ये थोड़ा सा स्ट्रेंज लग रहा है मुझे भी, लेकिन जो भी एग्जामिनर ने माना है हम वही लिखेंगे। इसका आंसर क्या होना चाहिए? इसका आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, सिक्सटीन माने हैं, ठीक है, शुद्ध मध्यम से। अगला क्वेश्चन है हमारा, संकेतन प्रणाली जो है इसकी खोज किसने की थी? विष्णु दिगंबर पलुस्कर ने, रविंद्रनाथ टैगोर ने, विष्णु नारायण भातखंडे ने, मौला बख्श ने। देखो विष्णु नारायण भातखंडे की जीवनी पढ़ोगे, संकेतन से उसका कोई लेना देना नहीं था, और विष्णु दिगंबर पलुस्कर की जीवनी भी अगर आपने पढ़ी है तो भी उन्होंने ऐसा कुछ नहीं बोला, क्योंकि विष्णु दिगंबर पलुस्कर जो थे वो दक्षिणी संगीत के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देते हैं, और विष्णु नारायण भातखंडे उत्तरी संगीत की देते हैं। रविंद्रनाथ टैगोर तो आपको पता है बंगाल से थे, तो वो बंगाल का ही कर रहे थे ना, इनका जो म्यूज़िक था, इनका म्यूज़िक तो रविंद्र संगीत के नाम से ही जाना जाता है, संकेतन प्रणाली का ऐसा कुछ नहीं है। तो इसमें अगर देखें तो ऑप्शन एक ही बचता है जो कि मौला बख्श है, तो इसका जो आंसर हमें टिक टिक करना चाहिए मौला बख्श ही आएगा। और रविंद्रनाथ टैगोर तो बंगाल के थे, इन्होंने दो इन्होंने दो जगह का राष्ट्रीय संगीत लिखा है, राष्ट्रीय गान लिखा है, भारत का और बांग्लादेश का, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, इनमें से कौन सा कर्नाटक ताल नहीं है? अष्टमंगल, झपताल, मठताल, त्रिपुरताल। अब ज़्यादातर लोग जो हैं इसमें झपताल में टिक करने वाले हैं, नहीं है, क्योंकि अष्टमंगल जो है कर्नाटक ताल जैसा लग रहा है कि कर्नाटक ताल में अष्टमंगल ताल हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप देखो झप ताल या झंपक ताल जो भी है, तो झप ताल का आप देखोगे उसमें साइन जो आता है वन अणुद्रुत और जीरो का जो आता है, तो उसी अकॉर्डिंग तो ये सही है, अष्टमंगल ही बसता है, उसके अकॉर्डिंग तो हम इसके कर्नाटक ताल नहीं है, अष्टमंगल को हम बोलेंगे कर्नाटक ताल नहीं है, क्योंकि उत्तरी संगीत में कर्नाटक, उस उत्तरी संगीत में हमें अष्टमंगल ताल देखने को मिलता है, कर्नाटक ताल में ये यूज़ नहीं होता, झपताल यूज़ होता है। जबकि रविंद्र संगीत में भी अगर आप देखोगे तो झंपक ताल आती है, एक अर्ध झांप आती है, झंपक वहाँ पे टेन बीट की है और अर्ध झांप जो है वो फाइव बीट की है रविंद्र संगीत में, ठीक है। ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग हो सकता है आपके लिए कि बाकी कारकों को एक जैसा रख के तार की मोटाई और उससे उत्पन्न कंपन एक दूसरे से आनुपातिक होती है, गुने में होती है, दोगुनी होती है, अनुलोम होती है या प्रतिलोम होती है। बाकी कारकों को एक जैसा रख के तार की मोटाई और उससे उत्पन्न कंपन एक दूसरे से आनुपातिक होते हैं, क्या होते हैं? गुना होते हैं, दो गुना होते हैं, अनुलोम होते हैं, प्रतिलोम होते हैं। कंपन करने से एक दूसरे से आनुपातिक होती है। ये चीज़ अगर आप डिटेल से समझना चाहते हो तो आप लोग कोर्स खरीद सकते हो, उसमें आपको सब कुछ बताया जाएगा, कैसे आया, क्यों आया, सब कुछ, ठीक है। क्या होगा कि बाकी तार को एक जैसा रख के तार की मोटाई और उससे उत्पन्न कंपन एक दूसरे से आनुपातिक होती है, गुना, दो गुना, अनुलोम, प्रतिलोम। तो इसका आंसर क्या आएगा? इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी, प्रतिलोम, ठीक है। प्रतिलोम जो है वो है। अगला क्वेश्चन है, पंडित श्रीनिवास ने अपना शुद्ध सप्तक किसको माना है? बिलावल को, काफी को, भैरवी को या भैरव को? देखो भैरवी को तो किसी ने भी शुद्ध सप्तक नहीं माना है, बिलावल को तो फिर भी लोगों ने माना है, भैरव को भी नहीं माना है। बिलावल और काफ़ी इन दोनों में से ही आपको बताना है। भैरवी को तो शारंगदेव जी जो है वो थाट ना बोलकर राग बोलते थे, क्योंकि थाट के बारे में तो वो भातखंडे जी ने बताया है, वो भी अभी नाइनटीन ट्वेंटी सेंचुरी में हमें पता चला इसके बारे में भी। <coughs> किसको मानते थे पंडित श्रीनिवास अपना शुद्ध सप्तक? तो इसका आंसर आएगा काफ़ी को, ठीक है। काफ़ी जो है इसको पंडित श्रीनिवास अपना शुद्ध सप्तक मानते थे, और प्राचीन कालीन शुद्ध सप्तक की बात करें तो भी काफ़ी आता है। ध्वनि के कितने प्रकार की होती है? पाँच की, तीन की, दो की या एक की? देखो नाद के जब प्रकार पूछे जाएँ तो हम दो लिखते हैं, आहत और अनाहत, ठीक है। नाद के अगर भेद आते हैं तो पांच आते हैं। नाद के भेद अगर हम देखें, सूक्ष्म, अति सूक्ष्म, पुष्ट, अपुष्ट, कृत्रिम, है ना, ये जो होते हैं फाइव टाइप के होते हैं। तो इसमें ध्वनि का बताना आपको कितने प्रकार की होती है, दो प्रकार की होती है।
अगला क्वेश्चन है हमारा, जब एक के बाद एक स्वर बजता है तो उसे क्या कहते हैं? स्वर संगति, सुस्वरता, बेसुरापन या सहमधुरता। जब एक के बाद एक स्वर बजता है तो उसे क्या कहते हैं? स्वर संगति तो बिल्कुल ही नहीं कहते, क्योंकि स्वर संगति और उसमें तो बहुत डिफरेंस है, वो एक के बाद एक तो बजती नहीं है। बेसुरापन, जब एक के बाद एक स्वर बजता है तो उसे क्या कहते हैं? सहमधुरता, बेसुरापन, सुस्वरता, क्या बोलते हैं? बेसुरापन तो बिल्कुल नहीं कह सकते, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि एक के बाद एक स्वर बजता है तो वो सुरीला भी हो सकता है। तो इसका आंसर क्या आएगा? ऑप्शन नंबर बी, सुस्वरता। ठीक है, इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा, सुस्वरता। अगला क्वेश्चन है, इनमें से आपको बताना षडज ग्राम, षडज ग्राम की जाति, षडज की जाति नहीं है, षडज ग्राम की जाति नहीं, हाँ सही बात है। कैशिकी धैवती, षडज मध्यम या षडजोदीचवती, इनमें से बतानी है कौन सी जो है वो षडज ग्राम की जाति नहीं है। कैशिकी नहीं है, धैवती नहीं है, षडज मध्यम नहीं है या फिर षडजोदीचवती नहीं है। देखो षडज मध्यम षडजोदीचवती दोनों का नाम आ रहा है, मतलब ये तो है कैशिकी और धैवती में से अब आपको बताना कौन सी नहीं है। तो इसका आंसर क्या आएगा? ऑप्शन नंबर ए, कैशिकी नहीं है। ठीक है, कैशिकी जो है मध्यम ग्राम की है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन तबला प्रतिपादक नहीं है? राम सहाय, नाना पान से, कुदव सिंह या फैयाज खां। ये तो आप देख के बता दोगे कि राम सहाय जो हैं वो तो बनारस के रह गए, कुदव सिंह भी तबले से रिलेटेड हैं, फैयाज खां तो गायकी से रिलेटेड है जो कि आगरा घराने के हैं। आगरा घराने के आप बोल सकते हो इनको संस्थापक भी माने जाते हैं, अन्वेषक जो हैं वो गग्गे खुदा बख्श माने जाते हैं। सुजान खां से इस घराने की उत्पत्ति मानी जाती है आगरा घराने की, है ना। तो फैयाज खां तो ख्याल से रिलेटेड हैं, तबले से तो इनका कोई लेना देना ही नहीं है। तो इसका आंसर क्या आएगा? Option number D, Faiyaz Khan. Faiyaz Khan जो है तबला प्रतिपादक नहीं है। अगला क्वेश्चन है हमारा, जब एक राग गाते समय दूसरी राग की छाया पड़े तो उसे क्या कहते हैं? अब इसमें से ज़्यादातर लोग छाया राग ही बताएंगे, क्योंकि हमें पता है इसमें आविर्भाव और तिरुभाव होता है। क्योंकि ऐसा होता है ना कि जब हम किसी राग की छाया दिखाते हो वापस से अपने उस राग पे आते हैं तो उसको आविर्भाव बोला जाता है। ठीक है, किसी राग की अगर छाया आप दिखा रहे हो तो इट्स मीन आप छाया तो राग थोड़ी कर रहे हो, उसको उसमें आप तिरोभाव कर रहे हो। दूसरे राग की छाया पड़े मतलब वो चीज़ अगर आप दिखा रहे हो, उस, उस छाया को दिखा रहे हो तो वो क्या है, वो तिरोभाव है। और उस छाया को हटाकर वापस से आप उस राग में आ जाते हो तो वो आविर्भाव है। ठीक है, इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी होगा। अगला क्वेश्चन है, खरहर प्रिया किस राग का नाम है? खमाज का, काफ़ी का, तोड़ी का या भैरव का? खमाज का तो बिल्कुल नहीं है। खमाज का क्या था? हरि काम्बोजी। तोड़ी का क्या है? शुभ पंतु वराली। भैरव का क्या है? माया मालव गौड़। और खरहर का क्या है? खरहर का हमारा काफ़ी बसता है। ठीक है, गमन पिया का क्या आता है? मारवा, मारवा जाती गमन पिया। धीर शंकराभरण बिलावल को बोला जाता है, धीर शंकराभरण। जय जवंती को द्विजवंती बोला जाता है।
तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा, शारंगदेव ने अपने प्रबंधों को कितने भागों में बांटा है? चार में, तीन में, दो में या एक में? देखो शारंगदेव जी के प्रबंध जो थे उनके प्रबंध के नाम थे अलिक्र अलिक्रम, विपकिरण, शुद्ध प्रबंध, इस टाइप से तीन प्रकार से उन्होंने बताया। विपकिरण, अलिक्रम, तीन भागों में बांटा है इन्होंने। आप इसको प्रबंध को अगर टॉपिक पूरा पढ़ोगे तब आपको पता चलेगा। प्राचीन कालीन जो आधुनिक कालीन प्रबंध है वो यही हो गया, ठुमरी, टप्पा, ख्याल, तराना, ध्रुपद, ये सारे प्रबंध है। पिछले प्राचीन काल में रूपक वस्तु होते थे, है ना, प्रबंध रूपक वस्तु जो होते थे वो निबद्ध गान के अंतर्गत आते थे। अब बताना गणेश स्तोत्र ग्रंथ किसका है? ये भातखंडे जी का है, रविशंकर का, विष्णु दिगंबर पलुस्कर का है या तानसेन जी का है? गणेश स्तोत्र ग्रंथ किसके द्वारा लिखित है? तानसेन, विष्णु दिगंबर पलुस्कर, भातखंडे या रविशंकर? तो इसका आंसर क्या आएगा? Option number A, Tansen ji ने लिखा था। संगीत सार भी इनका आता है, रागमाला भी इनका आता है। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी फाइव, इनमें से किस राग का वादी और संवादी रेपा नहीं है? दरबारी कानड़ा, वृंदावनी, सारंग, बरवा या भैरव? ये तो देख के बता दो कि भैरव का नहीं है, क्योंकि भैरव का होता है धार रे, ठीक है, धारे होता है, और भैरव जो है उत्तरांग प्रधान राग है। बाकी ये तीनों कौन सी राग हैं? पूर्वांग प्रधान, ठीक है, क्योंकि इनका वादी जो है ऋषभ है, तो दरबारी कानड़ा कौन सी प्रधान हुई? पूर्वांग प्रधान। और भैरव कौन सी उत्तरांग प्रधान हुई? क्योंकि इसका वादी जो है धैवत है। Thank you so much. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, and thank you so much for watching my video. Like, share and subscribe also.